इसके बाद हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण नेमिंग रिएक्शन के बारे में जानने वाले हैं और जिसे हम कहते हैं Gattermann Koch reaction. Gattermann Koch reaction एल्डिहाइडों के विरचन की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है। इस अभिक्रिया में जब बेंजीन या इसके किसी व्युत्पन्न की क्रिया निर्जल एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड या निर्जल क्यूप्रस क्लोराइड की उपस्थिति में कार्बन मोनोऑक्साइड तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ कराई जाती है तो हमें एल्डिहाइड प्राप्त होते हैं। इस अभिक्रिया को यदि हम इसकी मैकेनिज्म को देखें तो यहाँ पर हम देखें कि सबसे पहले यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl आपस में क्रिया करते हैं। यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड की संरचना में हम जानते हैं कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है और चूंकि यहाँ पर ऑक्सीजन तीन बंध बना रहा है और इसलिए जब ऑक्सीजन तीन बंध बनाता है तो उस पर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, जबकि कार्बन पर वहाँ पर चूंकि कार्बन तीन ही बंध बना रहा है और यह यहाँ पर इसका ऑक्टेट कंप्लीट है और इसलिए इस पर नेगेटिव चार्ज होता है। तो इस तरह से, और हम जानते हैं कि जो HCl है उसमें जो क्लोरीन है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसलिए क्लोरीन पर नेगेटिव चार्ज होता है जबकि हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो यहाँ पर क्लोरीन जो है अपना इलेक्ट्रॉन जोड़ा लेकर Cl minus के रूप में बाहर हो जाती है, जबकि हाइड्रोजन जो है वह प्रोटॉन के रूप में, चूंकि कार्बन पर ऋण आवेश होता है तो वह कार्बन के साथ जाकर जुड़ जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें कि जो ऑक्सीजन है उस पर पॉजिटिव चार्ज है, इसलिए कार्बन ऑक्सीजन के बीच का जो एक पाई इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह ऑक्सीजन पर शिफ्ट हो जाता है और इस तरह से ऑक्सीजन को उसके इलेक्ट्रॉन प्राप्त हो जाते हैं। तथा चूंकि अब यहाँ पर कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ गया है, इसलिए यहाँ पर जो Cl minus निकला हुआ है यह Cl minus अब कार्बन से जाकर जुड़ जाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं ये जो संरचना प्राप्त हो रही है वह हो गई है एसिल क्लोराइड की, और चूंकि यहाँ पर एक ही कार्बन है और इसलिए हम इसे कहेंगे फॉर्मिल क्लोराइड। तो यहाँ पर अब हमें फॉर्मिल क्लोराइड प्राप्त हो गया है। अब जो फार्मिल क्लोराइड है वो जो यहाँ पर हमने एक अब अभिकर्मक यूज़ किया है निर्जल एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड A L C L three, इसके साथ इसकी अभिक्रिया होगी। अब यहाँ पर जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है यह एक लुईस एसिड की तरह कार्य करता है और इसीलिए यह जो एसिल क्लोराइड में उपस्थित जो क्लोरीन समूह है, जो कि बहुत ही अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, इसको, इसमें कार्बन क्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है, उसके बीच का इलेक्ट्रॉन जोड़ा, उसको क्लोरीन लेकर एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड्स के साथ अटैच हो जाता है। और कार्बन पर यहाँ पर जो है जो उस पर फार्मिल समूह का जो कार्बन है उस पर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और साथ ही साथ जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है, अब एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड न रहकर एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड बन जाएगा और इस पर एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो इस तरह से हम देखें यहाँ पर C H double bond O जिस पे कार्बन पर एक पॉजिटिव चार्ज है, हमें यह एक इलेक्ट्रोफाइल तैयार हो गया है और यह इलेक्ट्रोफाइल अब बेंजीन रिंग पर जाकर अटैच हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखिए बेंजीन रिंग जिसके पास पाई इलेक्ट्रॉन जोड़े होते हैं और इसलिए यह जो पाई इलेक्ट्रॉन जोड़ा है यह कार्बन के को देकर उसके साथ बंध बना लेगा। तो यहाँ पर हमें जो संरचना प्राप्त हो रही है, यहाँ पर देखें कि बेंजीन रिंग है जिसमें कि जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह एक कार्बन पर शिफ्ट हो गया, एक जो पाई इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वो एक कार्बन पर शिफ्ट हो गया है, जिससे दूसरे कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ गया है। और जिस पर इलेक्ट्रॉन जोड़ा शिफ्ट हुआ है उससे जो कार्बनिल समूह है, सी एच ओ समूह है, वह जुड़ गया है। अब इस स्थिति में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो बेंजीन की एरोमेटिसिटी है वो है यहाँ पर ये नष्ट हो गई है और जिसे प्राप्त करने के लिए अब यहाँ पर जो क्योंकि जिससे कार्बनिल समूह सी एच ओ समूह जुड़ा है उससे अभी एक हाइड्रोजन भी जुड़ा हुआ है। तो यह जो हाइड्रोजन है अपने इलेक्ट्रॉन कार्बन कार्बन बंध को देकर वहां पर एक द्विबंध का निर्माण करेगा और स्वयं प्रोटॉन के रूप में H plus के रूप में बाहर निकल जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर हमें एक बेंजल्डिहाइड प्राप्त हो जाता है और साथ ही साथ जो यहाँ पर H plus proton बाहर निकल रहा है वह एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड जिसके, जिस पर एक नेगेटिव चार्ज था उसमें से एक क्लोराइड आयन को लेकर HCl के रूप में निष्कासित होगा। साथ ही साथ जो एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड था वापस एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl तथा एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड दोनों ही अभिकर्मक वापस अभिक्रिया के पश्चात अपनी पुरानी स्थिति में प्राप्त हो जाते हैं और साथ ही साथ हमें प्रोडक्ट के रूप में बेंजल्डिहाइड प्राप्त होता है। तो इस तरह से हम देखें यह एरोमेटिक एल्डिहाइड के निर्माण की बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है और जितनी भी नेमिंग रिएक्शंस होती हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण ही होती हैं। तो इस तरह से यह गेटरमैन कोच रिएक्शन के द्वारा हम एरोमेटिक एल्डिहाइड को प्राप्त कर सकते हैं।
इसके बाद हम देखते हैं कुछ ऐसी महत्वपूर्ण अभिक्रियाएं जिसके द्वारा हम, अ, कीटोन का विरचन कर सकते हैं। तो इसमें, अ, सबसे पहले हम देखेंगे एसिल क्लोराइड के द्वारा। एसिल क्लोराइड की क्रिया जब डाई एल्किल कैडमियम के साथ कराई जाती है तो हमें कीटोन प्राप्त होते हैं। और यहाँ पर डाई एल्किल कैडमियम प्राप्त करने के लिए हमें एक दूसरा अभिकर्मक उपयोग में लाए जात, लाना होता है, वह है ग्रिग्नार्ड रीजेंट। जब यहाँ पर हम ग्रिग्नार्ड रीजेंट, जिसका सूत्र है आर एम जी एक्स, इसकी क्रिया जब हम, अ, cadmium dichloride C D C L two के साथ कराते हैं तो यहाँ पर हम जानते हैं कि जो ग्रिग्नार्ड रीजेंट है उसमें कि मैग्नीशियम जो है वह, अ, धातु है और इसलिए इस पर पॉजिटिव चार्ज होता है और साथ ही जो एल्किल समूह है उस पर नेगेटिव चार्ज होता है। यहाँ पर हम ग्रिग्नार्ड रीजेंट के दो अणुओं का उपयोग करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर हम देखें जो कैडमियम क्लोराइड है तो उसमें कैडमियम, अ, मेटल है इसलिए इस पर पॉजिटिव चार्ज होगा, जबकि जो क्लोराइड है उन पर नेगेटिव चार्ज होगा। तो इस तरह से जब यहाँ पर, अ, कैडमियम क्लोराइड और ग्रिग्नार्ड रीजेंट के अणु आपस में, अ, क्रिया करते हैं तो यहाँ पर जो, अ, अ, री-, ग्रिग्नार्ड रीजेंट का जो एल्किल समूह है वह नेगेटिव चार्ज होने के कारण यह, अ, एल-, अ, cadmium positive charge metal के साथ जुड़ जाता है और इस तरह से हमें आर टू सी डी यानी कि डाई एल्किल कैडमियम प्राप्त हो जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो, अ, एम जी एक्स शेष बच रहा है, अ, ग्रिग्नार्ड रीजेंट का, वह यहाँ पर से प्राप्त होने वाले कैडमियम क्लोराइड से प्राप्त होने वाले क्लोरीन के साथ क्रिया करके यह, अ, एम जी एक्स सी एल, अ, बना लेता है। इसके दो अणु हमें प्राप्त हो जाते हैं। अब यहाँ पर जो डाई एल्किल कैडमियम हमें प्राप्त हुआ है, यह डाई एल्किल कैडमियम, अ, यहाँ पर एसिल क्लोराइड के, अ, दो अणुओं के साथ क्रिया करेगा। तो यहाँ पर हम जानते हैं जो एसिल क्लोराइड है, जैसे यहाँ पर C H three C O, अ, सी एल, ये इस यहाँ पर भी हम देखें कि जो, अ, क्लोराइड है उस पर, अ, नेगेटिव, ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसलिए वह अपने इलेक्ट्रॉन जोड़े, कार्बन क्लोरीन के बीच का जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह खींच लेता है और वहाँ से वह, अ, अ, नेगेटिव सी एल माइनस के रूप में बाहर निष्कासित होगा, जिससे जो कार्बन है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और इस तरह से अब ये जो डाई एल्किल कैडमियम है उसमें भी हम जानते हैं कि जो एल्किल समूह है उस पर नेगेटिव चार्ज है, तो ये तुरंत, अ, कार्बन जिस पर पॉजिटिव चार्ज है उस पर जाकर अटैच हो जाते हैं। और इस तरह से हम देखेंगे कि C H three, uh, C H three C double bond O C H three, और इस तरह से एसीटोन के दो अणु हमें प्राप्त हो जाते हैं। और साथ ही वापस जो दोनों सी एल, अ, माइनस, अ, है वह कैडमियम के साथ जुड़कर कैडमियम क्लोराइड फॉर्म कर देते हैं। तो इस तरह से, अ, अ, एसिल क्लोराइड के द्वारा हम कीटोन प्राप्त कर सकते हैं। कीटोनों को प्राप्त करने की एक और महत्वपूर्ण विधि है एल्किल नाइट्राइल के द्वारा। एल्किल नाइट्राइल के द्वारा भी हम कीटोन का विरचन कर सकते हैं और इसके लिए एल्किल नाइट्राइल की क्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ कराई जाती है। यहाँ पर जैसे हमने एल्किल नाइट्राइल लिया है C H three C triple bond N, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज होगा जबकि कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज होगा। इसकी क्रिया जब हम यहाँ पर एरिल मैग्नीशियम हैलाइड, जिसका सूत्र हम यहाँ पर ले रहे हैं C six H five M G X, यहाँ पर हैलोजन एक्स की जगह पर क्लोरो ब्रोमो आयोडो यहाँ पर हो सकते हैं। तो इस तरह से जब हम इनकी क्रिया कराते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसी जिस तरह से हमने एल्किल नाइट्राइल में देखा, यहाँ पर आवेश का पृथक्करण हो रहा है तो नाइट्रोजन पर नेगेटिव चार्ज है जबकि कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है। इसी तरह से यहाँ पर हम देखें जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है उसमें मैग्नीशियम पर पॉजिटिव चार्ज होगा जबकि जो फेनिल समूह यहाँ पर है सी सिक्स एच फाइव इस पर नेगेटिव चार्ज होगा। तो जो नेगेटिव चार्ज वाला पार्ट है सी सिक्स एच फाइव यह कार्बन के साथ अटैच हो जाएगा, जबकि जो पॉजिटिव चार्ज वाला पार्ट है एम जी एक्स वाला पार्ट है वह नाइट्रोजन से अटैच हो जाता है। और इस तरह से यहाँ पर कार्बन नाइट्रोजन के बीच यहाँ पर द्विबंध उपस्थित है। अब यह जो योगात्मक उत्पाद प्राप्त हुआ है इसका जब हम अम्लीय जल अपघटन करते हैं तो यहाँ पर हम देखें कि जो कार्बन नाइट्रोजन के बीच द्विबंध दिख रहा है यहाँ पर ये बंध का क्लीवेज होगा और जल का जो ऑक्सीजन है वह कार्बन द्विबंध से कार्बन से जुड़ जाएगा और जो जो हाइड्रोजन है वह वहाँ पर एन एम जी एक्स के साथ वहाँ पर अटैच हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर हम देखें कि जो हमें संरचना प्राप्त हो रही है वह है C H three C double bond O C six H five और इससे हम कहेंगे एसीटोफिनोन। तो इस तरह से यहाँ पर हम एरोमेटिक कीटोन प्राप्त कर सकते हैं एल्किल नाइट्राइल के द्वारा। इसी तरह से कीटोनों के निर्माण की या एरोमेटिक कीटोन के निर्माण की एक और महत्वपूर्ण विधि है और वह है फ्रीडल क्रॉफ्ट एसिलेशन। यह भी एक बहुत ही सरल विधि है जिसमें कि हम किसी भी बेंजीन रिंग पर यहाँ पर एसिल समूह की क्रिया कराते हैं। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं बेंजिल बेंजीन और बेंजीन की क्रिया जब हम कराते हैं एसिल क्लोराइड से C H three C double bond O C L और यह क्रिया कराई जाती है लुईस अम्ल एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड की उपस्थिति में। यहाँ पर जब हम बेंजीन को लेते हैं तो बेंजीन में हम जानते हैं कि इसमें पाई इलेक्ट्रॉन जोड़े हैं और यहाँ पर दूसरी ओर जो एसिल क्लोराइड है तो एसिल क्लोराइड में जो सी के साथ जुड़ा हुआ, कार्बन से जुड़ा हुआ जो क्लोरीन परमाणु है वह अपने इलेक्ट्रॉन लेकर वहाँ से पृथक हो जाता है और एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड से जुड़कर एल्यूमिनियम टेट्राक्लोराइड बनाता है, जिस पर एक ऋण आवेश होता है। साथ ही साथ अब यहाँ पर जो हमें इलेक्ट्रोफाइल प्राप्त हुआ है C H three C double bond O, जिसमें कि हम देख रहे हैं कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है, यह इलेक्ट्रोफाइल बेंजीन रिंग पर अटैक करता है और यह बेंजीन रिंग पर हम जा रहे हैं कि जो द्विबंध है उस द्विबंध में से जो पाई इलेक्ट्रॉन जोड़ा है किसी भी कार्बन पर शिफ्ट हो जाएगा, जिस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और यह जो इलेक्ट्रोफाइल है उससे जाकर जुड़ जाता है, जबकि दूसरे वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और इस स्थिति में पुनः एरोमेटिसिटी को प्राप्त करने के लिए यहाँ से जो कार्बन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन है वह भी यहाँ से विस्थापित हो जाता है और अपने जो कार्बन हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह बेंजीन रिंग को दे देता है, जिससे बेंजीन रिंग की एरोमेटिसिटी पुनः वापस आ जाती है। और इस तरह से यहाँ पर हमें फिर से एसिटोफिनोन प्राप्त हो जाते हैं तथा जो एल्यूमिनियम ट्राई क्लोराइड है वह मिल जाता है और एक जो इससे क्लोराइड है निकलकर हाइड्रोजन के साथ जुड़ जाता है और वह HCl के रूप में हमें प्राप्त हो जाता है। तो इस तरह से बहुत ही सामान्य विधि के द्वारा फ्रीडल क्राफ्ट एसिलेशन के द्वारा हम बेंजीन से एरोमेटिक कीटोन प्राप्त कर सकते हैं। इस तरह हमने एल्डिहाइड तथा कीटोनों के विरचन की बहुत सारी विधियों को जाना, जिसमें कुछ नेमिंग रिएक्शंस भी थी, जैसे कि इटार्ट रिएक्शन, साथ ही साथ इसमें स्टेफन रिएक्शन तथा यहाँ पर हमने देखा कि गटरमैन कोच रिएक्शन आदि। आइए अब हम एल्डिहाइड तथा कीटोनों के भौतिक गुणों को जानें। यदि हम एल्डिहाइड तथा कीटोनों के सामान्य भौतिक अवस्था की बात करें तो यहाँ पर जो मेथेनल है, जो कि प्रथम कार्बन वाला जो एल्डिहाइड है वह गैस की अवस्था में पाई जाती है, जबकि जो एथेनॉल होता है वह वाष्पशील द्रव होता है। इसके अलावा बाकी के सभी जो एल्डिहाइड तथा KETONS होते हैं वह द्रव अवस्था अथवा जैसे जैसे अणुभार बढ़ता जाता है वैसे ये ठोस अवस्था में हमें प्राप्त होते हैं। यदि हम इनके क्वथनांकों की बात करें तो यहाँ पर जो एल्डिहाइड एवं कीटोन के क्वथनांक संबंधित या लगभग समान अणुभार वाले एल्केनों की तुलना में अधिक होते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम कुछ एल्डिहाइड कीटोन तथा एल्केनों की तुलना करें तो जैसे यहाँ पर हम देखें कि नॉर्मल ब्यूटेन जिसका मॉलिक्यूलर वेट होता है 58 और इसका जो क्वथनांक होता है वह होता है 273 केल्विन। जबकि यहाँ पर हम मेथॉक्सी एथेन यदि हम लेते हैं ईथर तो यहाँ पर इसका अणुभार होता है 60, जबकि इसका जो क्वथनांक होता है वह होता है 281 केल्विन।
और जबकि हम यहाँ पर उसी लगभग अणुभार वाले यदि हम एल्डिहाइड प्रोपेनल की बात करें तो प्रोपेनल में का जो अणुभार 58 है, जबकि इसका जो क्वथनांक होता है वह 322 केल्विन होता है। इसी तरह से यदि हम एसीटोन लें जो कि समान अणुभार वाला है, तो एसीटोन का क्वथनांक थोड़ा अधिक होता है और यह तीन सौ उनतीस केल्विन होता है। ये लेकिन यदि हम समान अणुभार वाले अल्कोहलों की बात करें, अल्कोहलों से इनकी तुलना करें तो अल्कोहलों की तुलना में इनके क्वथनांक कम होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं अल्कोहल्स में अतिरिक्त हाइड्रोजन बंध पाए जाते हैं, जबकि जो एल्डिहाइड और कीटोन में केवल द्विध्रुव द्विध्रुव अंतरा अणुक आकर्षण बल पाया जाता है और इसलिए अल्कोहलों की तुलना में इनके क्वथनांक कम होते हैं, लेकिन ईथर और एल्केनों की तुलना में इनके क्वथनांक अधिक होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं इनकी जल में विलेयता। तो जल में देखें कि सभी जो कम अणुभार वाले ALDEHYDES तथा होते हैं, जैसे कि मेथेनल है, एथेनल है या फिर एसीटोन, ये जल में किसी भी अनुपात में मिलाने पर आसानी से मिश्रित हो जाते हैं। और इसलिए क्योंकि ये सभी एसीटोन भी ये ध्रुवीय प्रकृति के होते हैं और ध्रुवीय प्रकृति होने की वजह से ये जल में हाइड्रोजन बंध बना लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम संरचना देख सकते हैं, acetone R C double bond O R, तो यहाँ पर ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज होता है और कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज होता है। जब इसकी क्रिया जब हम जल से कराएंगे, जल को में इसमें डालेंगे तो जल भी ध्रुवीय है, जिससे ये इसके हाइड्रोजन के द्वारा ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच हाइड्रोजन बंध बन जाता है और ये उसमें आसानी से घुल जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इनके गंध की। तो एल्डिहाइड और कीटोनों के जो निम्नतर सदस्य होते हैं, इनकी गंध काफ़ी तीक्ष्ण होती है, लेकिन जैसे जैसे अणुभार बढ़ता जाता है इनकी जो गंध है वह सुगंध में परिवर्तित होती जाती है। और यही कारण है कि इनके बहुत सारे सदस्यों का उपयोग विभिन्न खाद्य पदार्थों तथा औषधियों में यहाँ पर फ्लेवर तथा फ्रेग्रेंस देने के लिए इनका उपयोग किया जाता है, जिनका बारे में हमने शुरू में भी जाना है। तो ये थे एल्डिहाइड तथा कीटोनों के भौतिक गुण। इसके बाद हम एल्डिहाइड तथा कीटोनों के रासायनिक गुणों को जानेंगे। हम जानेंगे कि ये किस किस प्रकार की अभिक्रियाएं करते हैं तथा किस किस प्रकार के उत्पाद बनाते हैं।